दोस्तों, आज हम बात करेंगे म्यूज़िक इतिहास में सबसे बड़े अवार्ड जिन्हें कहा जाता है और अपने ऐतिहासिक 66th addition के साथ वापस आ चुका है और इसका नाम है grammy 2024। इसमें भारत ने जहां अपना शक्ति से अपना परचम लहराया और भारत में चार grammy awards आए और इसी के साथ साथ काफ़ी इंटरनेशनल हमारे one of the favourite singer जैसे बिली आइलिश और साथ ही साथ टेलर स्विफ्ट, बिल्कुल, और कई हादसे भी हुए, वो आपको लास्ट में बताएंगे, लेकिन उससे पहले मेरे साथ आकर्ष मौजूद है और काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनली ये सुनते हैं, काफ़ी सारा इंटरनेशनल म्यूज़िक को फॉलो करते हैं।
सिजा।
तो सबसे पहले आप ये बता दो, अ, नाम बड़ा अजीब सा है टेलर स्विफ्ट ने जो अनाउंस किया, लेकिन आप एक थोड़ा सा क्लैरिफाई कीजिए कि किस तरह से, अ, क्या एल्बम का नाम है, किस उनको अवार्ड किस चीज़ के लिए मिला, बिली आइलिश को किस तरह मिला और किस किस को कौन कौन से डिपार्टमेंट में अवार्ड मिला है।
जी। जी जी। मैं पूरा समझाता हूँ। देखिए, पूरा म्यूजिक इंडस्ट्री, grammy सबसे बड़ा अवार्ड है म्यूजिक इंडस्ट्री का, और हमारे इंडियन लोगों को समझना चाहिए कि वहाँ की म्यूजिक इंडस्ट्री यहाँ की तरह नहीं होती है। वहाँ जैसे यहाँ पर बॉलीवुड से म्यूजिक चलता है, वहाँ हॉलीवुड में म्यूजिक नहीं होता। It is in it is a different industry in itself. वहाँ के जो स्टार्स हैं वो दुनिया के बड़े बड़े स्टार्स हैं। ऐसा सबसे बड़ा नाम है टेलर स्विफ्ट। तो जो स्विफ्टीज़ कहते हैं उनके फ़ैन को, टेलर स्विफ्ट का मैं पहले आपको उनके बारे में बताता हूँ कि उनका इम्पैक्ट कितना बड़ा है। वो ना ब्राज़ील गई है कॉन्सर्ट करने और ब्राज़ील की इकॉनमी कुछ परसेंट से बढ़ गई। तो लोग के देश चाहते हैं कि वो वहाँ आए, कॉन्सर्ट करे, टूर करे अपना, ताकि वहाँ की इकॉनमी में पैसा आए। तो टेलर स्विफ्ट का ये इम्पैक्ट है। अब टेलर स्विफ्ट की नई एल्बम आने जा रही है, the the tortured poets department.
अरे ये तो बड़ा गंभीर सा नाम है।
गंभीर नाम है, लेकिन टेलर स्विफ्ट देखिए एक कमाल की आर्टिस्ट नहीं है। ये माइकल जैक्सन से इनका कंपैरिजन होने लगा है एंड इस बार grammy जीत के माइकल जैक्सन के बहुत करीब आ गई हैं, बहुत करीब। मतलब मैं अभी कंपैरिजन नहीं करना चाहूँगा कि टेलर स्विफ्ट माइकल जैक्सन के लेवल पे पहुंच गई हैं, बट कम भी नहीं है। इस जनरेशन की, इस ज़माने की, पिछले बीस सालों की सबसे बड़ी सुपरस्टार है टेलर स्विफ्ट। मेरे को आज भी याद है दो हज़ार आठ में इनका गाना आया था लव स्टोरी, और वहाँ से जो इनकी जर्नी शुरू हुई है, मात्र एक सोलह सत्रह साल की लड़की तब से बूम करी है और आज दुनिया की सबसे बड़ी आर्टिस्ट है। अब इन्होंने क्या अवार्ड जीता है जो आपका मेन सवाल था, इनकी एल्बम आई थी मिडनाइट्स, जिसका मेन गाना था एंटी हीरो, वो एल्बम ऑफ the year जीती है। एल्बम ऑफ the year सबसे बड़ा अवार्ड होता है। सोचिए, म्यूजिक एल्बम्स बनती है। यहाँ पे इंडिया में अब एल्बम का कल्चर खत्म हो गया है, कम हो गया, अब दोबारा रिवाइव हो रहा है जैसे जैसे हिप हॉप आ रहा है, लेकिन वहाँ पे हमेशा से चल रहा है। और एल्बम ऑफ the year यानी सबसे बढ़िया गानों का पूरा ट्रैक, जो पूरा पंद्रह बीस ट्रैक्स किसने बनाए, टेलर स्विफ्ट ने बनाए जी। तो ये था एल्बम ऑफ the year. इसके अलावा बाकी जो अवार्ड्स थे, बिली आइलिश के बारे में काफ़ी लोग जानते हैं। बिली आइलिश ना एक नई सुपरस्टार बनने वाली है जी, सब सब जानते हैं बिली आइलिश कौन है, बट उनको भी अपने गाने what was I made for के लिए सॉन्ग ऑफ the year मिला है।
Black T shirt Billie Eilish.
और बहुत कम उम्र में, सिर्फ ट्वेंटीज़ में है, अपनी अर्ली ट्वेंटीज़ में, ऐसी उम्र में अगर उन्होंने ऐसा अवार्ड जीत लिया है तो उनका फ्यूचर भी बड़ा ब्राइट है। लेकिन अगर उनका कंपैरिजन मैं करूँ टेलर स्विफ्ट से, so she is still very far. लेकिन अब जो आर एन बी सॉन्ग जीता है, best R N B song, वो मेरा फेवरेट है। स्नूज नाम है गाने का एंड ये सिजा ने गाया।
तो ये आर एन बी जो नहीं जानते दर्शक, इट्स रिदम एंड ब्लूज. तो ये ना इंडिया के अंदर अभी जॉनर डिफ्रेंसिएशन नहीं है। इंडिया के अंदर जो बस क्लासिकल नहीं है वो और बॉलीवुड नहीं है, वो एक, एक ही जॉनर है, सब उसको हिप हॉप के अंदर डाल देते हैं। बाहर ऐसा नहीं है, आर एन बी होता है रिदम एंड ब्लूज। अब गाना सुनिए स्नूज, जो best R N B song रहा है, आप खुद जान जाएंगे।
हिप हॉप में आर एन बी आप अभी आ रहा है, अभी स्टैब्लिश हो रहा है धीरे धीरे, लेकिन अभी भी डिस्टिंग्विश करना ऑडियंस के लिए अभी वो थोड़ा सा बरकरार है।
जी जी, मुश्किल है जी। और इसके अलावा रिकॉर्ड ऑफ द ईयर मिला है माइली साइरस को फ्लावर्स के लिए। अब रिकॉर्ड ऑफ द ईयर और क्या कहते हैं सॉन्ग ऑफ द ईयर में फ़र्क होता है। सॉन्ग ऑफ द ईयर, देखिए रिकॉर्ड ऑफ द ईयर बात तो वही लग रही है ना यार, रिकॉर्ड ऑफ द ईयर है या सॉन्ग ऑफ द ईयर है, लेकिन सॉन्ग ऑफ द ईयर ना थोड़ा ज़्यादा ऐसे होता है डिटर्मिनेशन से कि आपकी सॉन्ग राइटिंग कैसी थी, गाने का म्यूजिक कैसा था, लोग इसमें कितनी गहरी बात आपने कहने की कोशिश करी है। वहीं रिकॉर्ड ऑफ द ईयर होता है किस गाने ने सबसे ज़्यादा तहलका मचाया, सिंपल सिंपल कितने नंबर्स करे, तो वो अवार्ड लेके गई है माइली साइरस।
कितने नंबर्स, कितने नंबर।
तो ये जो जेन जी से थोड़ा पहले नाइन्टीज़ वाले लोग थे ना, टेलर स्विफ्ट अवार्ड जीत रही है, आप देख सकते हैं माइली साइरस अवार्ड जीत रही है, तो ये कमबैक हो रहा है इनका इस इंडस्ट्री में।
और बिली आइलिश का एक इंटरव्यू मैं देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि सक्सेस तब तब तक नहीं मिलनी चाहिए जब तक आप उसे डिजर्व ना करते हो।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बिली आइलिश ने भी बहुत मेहनत करी है, बट बिली आइलिश ना स्टार चाइल्ड बन गई, वो ना स्टार्टिंग से grammys की फेवरेट रही है।
और मेरे को उनकी म्यूजिक वीडियोस बहुत पसंद है, हर बार वो एक्सपेरिमेंट करती है अपनी म्यूजिक।
हाँ, बिल्कुल यही तो खासियत है। वो 18-19 साल की उम्र से म्यूजिक बना रही है और अपना पूरा म्यूजिक प्रोड्यूस 18 साल की उम्र में वीडियो प्रोड्यूस कर दी, हीरोइन भी एज अ मतलब एज अ मॉडल भी वो सामने आ गई, एंड उन्होंने अपनी ऐसी पर्सनालिटी बना ली है, वो सुंदर भी इतनी है कि उनके फ़ैन फॉलोइंग बहुत है। तो ग्लोबल फैंस में अभी मैं एक रैंकिंग चेक कर रहा था, वो टॉप 10-20 में आ गई हैं। मतलब एक 22 साल की लड़की दुनिया की 20वीं सबसे बड़ी सेलिब्रिटी।
बिल्कुल, अब इसी बीच थोड़ी सी बात करें हम इंडियन म्यूज़िक को भी लेके, दस शक्ति फ्यूजन, उन्होंने पूरे बैंड ने जीता है अवार्ड, जिसमें कि हमारे शंकर महादेवन और तमाम जो तो पूरा बैंड था उन्होंने काफ़ी सारे अवार्ड जीते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल
और हनी सिंह पाजी ने कहा था 2011 में कि grammy हमारा एक सपना है, लेकिन साकार अब धीरे धीरे हो रहा है।
जी, कहा था एक बार। जी जी बिल्कुल
तो अब बात की जाए तो इंडियन हिप हॉप भी काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहा है और तमाम अब काफ़ी सारे शोज़ भी खुल चुके हैं, जैसे एम टी वी हसल तमाम, जो कि अब अब जो रिप्रेजेंटेशन हो रही है वो इंटरनेशनल लेवल पर हो रही है।
जी, हसल बहुत अच्छा शो।
और अब जो राइटर्स हैं, अब जो लिरिसिस्ट हैं, वो कहीं ना कहीं लिरिसिज्म ऐसा लिख लिख रहे हैं जो कि जैसे डिवाइन हो गया, और आप जितने, क्योंकि वो रियलिटी लिख रहे हैं कि अब भारत में अक्सर हो क्या रहा है, क्योंकि उनको अब नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, उनको उनको पड़ता है रफ्तार है, वो रियलिटी चेक लिखते हैं।
बिल्कुल जी बिल्कुल जी, मंटो है, कृष्णा है।
मंटो आपने सुना होगा कितना बेहतरीन, बिल्कुल कृष्णा तो भाई लिरिसिस्ट और कह सकते हैं उनको मेटाफर किंग कहते हैं लोग।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं ये पूछना चाहूँगा इंडियन ने इंडियन जो जितने भी हमारे आर्टिस्ट थे जिन्होंने बाहर जाके परचम लहराया, उनके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए इंडियन आर्टिस्ट पहले तो देखिए हिप हॉप कैटेगरी में नहीं परचम लहराया है, ये ना ओरिजिनल कैटेगरी में लहराया है। और कुछ लोगों को नहीं पता था grammy के लिए ना नॉमिनेटेड नरेंद्र मोदी जी का भी एक गाना था, और ये हंसने की बात नहीं है, एक मिलेट सॉन्ग था जो उन्होंने नॉमिनेट हुआ था। वो क्या था कि नेशनल मुद्दों पे, इंटरनेशनल मुद्दों पे सॉन्ग्स किसने लिखे हैं, तो नरेंद्र मोदी जी का गाना नॉमिनेट हुआ था। अगर नरेंद्र मोदी जी grammy ले आते तो मज़ा आ जाता, लेकिन नहीं, अच्छी बात है, हमारा grammy है। याद है मेरे को वो गाना, आपने भी सुना होगा।
तुम मेरे लिए दुआ करो grammy ले आऊंगा, हनी सिंह ने कहा था, पर grammy अब आ गया है। शंकर जी जो बैंड लाए फ्यूजन बैंड, बहुत बहुत अच्छा काम किया इन्होंने, क्योंकि देखिए आप जॉनर को पकड़िए और वहाँ एक्सेल कीजिए, तब grammy लाना पॉसिबल है। इन्होंने वही किया, अपना जॉनर पकड़ा, उस पर आगे चलते चले गए और दुनिया भर में बेस्ट गाना बना दिया। अब आते हैं हिप हॉप की बात पे कि इंडिया हिप हॉप ऊपर जा रहा है, इंडियन हिप हॉप बेहतर करता जा रहा है एंड रिकॉर्ड्स भी बन रहे हैं। डिवाइन को ग्लोबल रिकग्निशन मिल रही है। हनी सिंह एक टाइम पे जिस लेवल पे लेके गए थे इंडियन हिप हॉप को, शायद वहीं से ये सब शुरू हुआ। लेकिन मूवीज ऑस्कर्स में जा रही हैं, बट अभी हिप हॉप के उसमें कंपटीशन बहुत टफ है।
ऑस्कर्स में जा रही है अब मूवी,
आप देखें किसी भी हिप हॉप are N B जो मेन स्ट्रीम है ना, वहाँ कहीं भी किसी भी इंडियन का नाम नहीं था।
भाई देखिए वो क्योंकि कंपटीशन इसलिए ज़्यादा है क्योंकि लैंग्वेज बैरियर का थोड़ा सा दिक्कत है, क्योंकि इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो यूनिवर्सल लैंग्वेज है, ग्लोबली सुनी जाती है, तो इसी वजह से, सिर्फ इसी वजह से इंडियन हिप हॉप थोड़ा सा पीछे है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा सा पीछे रहा।
लेकिन अगर लैंग्वेज बैरियर ना हो, क्योंकि हमने देखा है अब Moroccan songs, German songs, Russian जो रैप है और इटालियन रैप है, अरबिक रैप है, सब अब अब धीरे धीरे
जी जी जी, ये लेकिन ये बैरियर है। मैं आपसे एक थोड़ा ट्रिक क्वेश्चन पूछता हूँ अपने दर्शकों से। आप जानते हैं कि यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ किस वीडियो पे है? गाना तो छोड़ ही दिया, किस वीडियो पे है? वो गाना वीडियो इंग्लिश में ही नहीं है। आपने भी सुना होगा देस्पासीतो। तो देखिए इंग्लिश गाने, वो स्पेनिश गाना है, वो इंग्लिश नहीं है, तो लैंग्वेज बैरियर है। बट स्पेनिश भी सेकंड सबसे ज़्यादा बोले वाले हैं, बट हम हिंदी भाषी भी पचास साठ करोड़ जनता है। तो और grammy की सबसे खास बात पता है क्या है? grammy ना कभी भी प्रेशर में आके अवार्ड नहीं देता। मैंने बड़े बड़े आर्टिस्ट देखे हैं, बड़े बड़े आर्टिस्ट, माइंड मी वीकेंड जैसे आर्टिस्ट जिनको अवार्ड नहीं मिला वो grammy छोड़ के चले गए कि हम grammys में पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे। बट grammys ने कभी भी अपना स्टैंड नहीं चेंज किया है, वो हमेशा सॉन्ग राइटिंग को अवार्ड देता है। बहुत आरोप लगते हैं, बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज होती हैं, लेकिन grammys अगर अच्छा काम करोगे तो grammy तुम्हें अवार्ड देगा। मतलब ये इंडियन, मैं नाम नहीं ले सकता किसी का भी, लेकिन आज कुछ पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि जो इंडियन अवार्ड शोज है उनका क्या हाल है। grammys का वैसा नहीं है, वो जेन्युइन जो डिजर्विंग होता है उनको देते हैं।
एक ना बीच में घटना भी हुई इस grammy में हमें देखने को मिली, किलर माइक के साथ जो हादसा हुआ कि तीन अवार्ड तो उन्होंने ले लिए, लेकिन उसके बाद ही तुरंत अरेस्ट हो गए, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे?
जी जी, किलर माइक के साथ अरेस्ट हो गए। देखिए अब देखिए बाहर का जो हिप हॉप कल्चर है ना, वो हमारे जो भोले बच्चे हैं उससे दूर ही रहें हमारे देशवासी, क्योंकि कभी-कभी कुछ गलत कर जाते हैं वो, लेकिन इस पे उनको ज़्यादा टिप्पणी देना है, इतना ठीक उचित है भी नहीं। उनकी किसी सिक्योरिटी गार्ड से बहस हो गई थी, हो जाती है। यहाँ पे इंडिया में भी हम देखते हैं कई बार किसी सेलिब्रिटी की किसी से बहस हो जाए, बट ये था बहुत फनी, grammy अवार्ड कलेक्ट करके वो निकले हैं। मतलब सोचिए अपने <laughs> रन, हाँ, उन्हीं का रन गाना बजेगा।
मुझे तो पीछे लग रहा है बैकड्रॉप में रन गाना बज जाएगा उनका ही।
तो देखिए कि थोड़ा सा फनी है कि grammy लेके निकले, आप अपना जीवन का सपना पूरा करा, हाथ में ट्रॉफी ली और कहाँ गए, सीधा जेल। लेकिन ये, ये कॉमन है, ये कॉमन है
तो हादसों बिल्कुल, और हा, हादसों के बीच हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली, काफ़ी सारी डिजर्विंग जो आर्टिस्ट थे उनको अवार्ड मिला। अब ऑस्कर के बाद भारत ने अब grammy में भी अपना परचम लहरा दिया है।
जी।
तो ये कुछ अपडेट्स थी ऑस्कर grammy को लेके, और अब हम उम्मीद करेंगे और भी हिप हॉप आर्टिस्ट और भी इंडियन आर्टिस्ट जाके बाहर इंडिया का झंडा जो है लहराएं इसी तरह से जैसे बाकी आर्टिस्ट कर रहे हैं। तो लास्ट में क्या कहना चाहेंगे आकर्ष दर्शकों को?
लास्ट में मैं कहना चाहूँगा कि एक दिन ऐसा आएगा कि एल्बम ऑफ द ईयर या रिकॉर्ड ऑफ द ईयर या सॉन्ग ऑफ द ईयर कोई भारतीय लेके जाएगा।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल चुकी मिल चुकी होगी और जिसने grammy अगर देखना मिस कर दिया तो काफ़ी सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो से मिल ही जाएंगी अगर आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है और अभी तक यहाँ तक आ गए हैं तो भाई सब्सक्राइब भी कर ही दो और ऐसे अपने दोस्तों को शेयर करो जो काफ़ी फॉलो करते हैं और जो म्यूजिकली काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।
धन्यवाद।